वालेकुम दोस्तों, tips with farah में मैं आज फिर आप सबके सामने हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज मैं आपके साथ जो शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही मज़ेदार होने के साथ साथ आपकी स्किन को ऐसा करेगा जो बिल्कुल शीशे की तरह चमकेगी। आज जो मैं आपको tips बताऊँगी ये वो हैं kinno के chilke मेरे पास, जो कि इस मौसम में हर घर में मौजूद होंगे। खट्टे मीठे से खाने में भी बहुत मज़ेदार, लेकिन मज़ेदार होने के साथ साथ क्योंकि इसमें इतने विटामिन्स होते हैं, इसमें इतने विटामिन डी है, ई है, जो हमारे दांतों के लिए, हमारी स्किन के लिए, हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये मज़ेदार होने के साथ साथ इसके जो chilke होते हैं हम वो फेंक देते हैं, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि इन chilkon से हम किस तरीके से अपनी स्किन को बिल्कुल रिमूव करके इनके मुर्दा खलियात जो होते हैं, गंदी जो स्किन होती है हमारे अंदर से जो धूल मट्टी पिंपल्स वगैरह होते हैं उनको किस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। ये chilke हम फेंक देते हैं लेकिन इनको फेंकिए नहीं। आज मैं इनको तरीका बताती हूँ कि आपको करना क्या है। सबसे पहले तो अगर आप नहीं लगा के, आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप लगा के बैठें इसको या इसको हल्का हल्का सा मसाज करें, बिल्कुल भी टाइम नहीं है आपके पास, तो आपको क्या करना है, ये एक मैंने kinno के लिए हैं chilke, आप साफ़ सुथरे एक दफ़ा इसको वॉश करें। वॉश करने के बाद इसको आधे गिलास पानी में खूब पकाने पकाने कर पकाने के बाद फिर उससे आप अपना मुंह धोएं। उसको हल्का सा किसी भी फेस वॉश या हल्का सा उस पानी में हल्का सा थोड़ा सा एक दो बूंद अपना फेस वॉश को शामिल करें और उस पानी से फिर अपना मुंह धोएं। आप देखिएगा कि आपका चेहरा कितना ज़बरदस्त और चमकदार हो जाएगा। अच्छा, दूसरा तरीका ये है कि ये देखें, हम खाने के बाद इसको फ़ौरन इसको दबाएंगे ना, तो ये देखें इसमें से पानी निकल रहा है, ये देखें निकल रहा है पानी। बस यही पानी हमारी स्किन के लिए इतना ज़बरदस्त है कि आपको कोई स्क्रब की, कोई कि, किसी भी क्रीम की, किसी भी ट्रीटमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है। ये पानी आपकी स्किन को ऐसा करेगा शीशे की तरह जैसे चमकदार होता है। इससे हल्का हल्का सा अपने चेहरे पे मसाज करें, अपने चेहरे पे मसाज करें सर्कल की तरह, हल्का हल्का सा, रगड़ना नहीं है अपने चेहरे को, सिर्फ और सिर्फ हल्का हल्का सा मसाज करना है। मसाज करने के बाद आप इस साइड से भी कर सकते हैं, दोनों साइडों से कर सकते हैं, इधर से भी और इधर से भी। ये दोनों जगह से अपना जूस छोड़ेगा और यही जूस हमारी स्किन के लिए। लेकिन आप स्किन को पहले साफ़ कर लें। आप स्किन को पहले, अगर कोई आपकी स्किन पे कोई पाउडर नहीं लगा हुआ, कोई फेस, फेस पाउडर या कुछ भी वगैरह वगैरह कुछ भी नहीं लगा हुआ हो आपकी स्किन पे, सिर्फ इसको 10 मिनट तक अपने चेहरे पे मसाज करना है रोज़ाना। आप देखिएगा कि आपके चेहरे से कील महासे सारी गंदगी, सारी धूल मट्टी जो डस्ट हमारे चेहरे पे जम जाती है और फेशियल करवाने की ज़रूरत पड़ती है हमें, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा। सिर्फ इसको 10 मिनट रगड़ें रोज़ाना जब तक कि आपके घर में है ये।
रोज़ाना इसको दे अपनी स्किन पे खूब अच्छी तरह मसाज करें। आप देखिएगा कि आपकी स्किन कितनी ज़बरदस्त और शीशे की तरह चमकना शुरू हो जाएगी। तो ये ज़रूर करके देखें, इसको फेंकने से पहले अपनी स्किन पे अप्लाई ज़रूर करें और इसका रिज़ल्ट फिर मुझे बताएँ कमेंट्स में। तो लिहाजा ये ज़रूर आपको पसंद आई होगी नॉलेज कि कितने फ़ायदेमंद हैं ये छिलके हमारे लिए। सुखा कर हम जो इसको इस्तेमाल करते हैं वो तो बिल्कुल अलग तरीका है, लेकिन हम अगर इसको ऐसे ही इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा हमारी स्किन पे असर अंदाज़ होगा इसका असर। तो लिहाजा इस टिप को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। मुझे इजाज़त दीजिए, दुआ में शामिल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।